Hello friends, tasty cooking with Panna में आप सभी का स्वागत है। तो पता नहीं क्या क्या ये फंडा है कि जब गाँव आते हैं तो शहर का खाना याद आता है, जब शहर आते हैं तो गाँव का खाना याद आता है। तो बस ऐसे ही मुझे भी गाँव की बहुत ही याद आ रही थी, तो मैंने गाँव वाला खाना बना लिया है, जिसमें है सिर्फ और सिर्फ रोटी सब्जी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सब्जी में हम बनाएंगे ये चौरी की सब्ज़ी, जिसको मैंने इस तरीके से ना साफ़ करके तैयार रखा है, क्योंकि इसको साफ़ करने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। इसको ना हमें जो भी चौरी है वो सॉफ्ट और कच्ची हो उसको ना इस तरीके से काट लेना है। जो पकी हुई हो, मतलब कि जिस चौरी के अंदर पके हुए दाने हो, उसमें से ना हम सिर्फ और सिर्फ दाने निकाल लेंगे, ऐसे करके साफ़ करेंगे। तो अब हम इसको ना कुकर में लेंगे और इसके अंदर दो ग्लास जितना पानी डालेंगे, साथ में ही आधा चम्मच नमक डाल देंगे और ढक्कन को बंद करके ना एक सीटी लगा लेंगे। अब आप कहोगे कि ऐसे ही आप तड़का लगा देते तो सब्जी बन ही जाती, इसको ना उबालने की क्या ज़रूरत है। लेकिन हाँ, जब उबाल के बनाते हैं ना चौरी की सब्ज़ी, तो जो बनने के बाद एकदम ड्राई सब्ज़ी लगती है वो नहीं लगेगी। तो दूसरी तरफ हम मिट्टी का तवा रख देंगे गर्म होने के लिए, क्योंकि आज हम मक्के की रोटी बना रहे हैं, गेहूं की नहीं। तो मक्के की रोटी बनाने के लिए मक्के का आटा ले लिया है। तो मैं रेडीमेड आटा यूज़ कर रही हूँ, मेरे पास घर का आटा नहीं है, आपके पास घर वाला हो तो आप ले सकते हो। तो आटा हम छान के तैयार कर लेंगे। उसके बाद ना हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटे को गूँथेंगे। तो मक्के और बाजरे की जब भी आप रोटी बनाएं तो जितना आटा आप गूँथोगे उतना ही रोटी का स्वाद है वो और भी अच्छा लगेगा। तो चलिए फिर हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हैं और आटा गूँथ करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे आटा गूँथ गया है। इस तरीके से ना हम पेड़ा बनाएंगे और रोटी को बनाएंगे। तो आपको तो पता ही होगा, मुझे ना हाथ से रोटी नहीं बनती है, मक्के की हो या फिर बाजरे की, तो थोड़ी सी बनती है उतनी मैं हाथ से बना लेती हूँ। फिर उसके बाद ना इस तरीके से पॉलीथीन के ऊपर रख के इसको अच्छे से सेक देती हूँ। आप हाथ से बना पाते हो तो ज़रूर से बना लें। तो चलिए फिर रोटी हमारी बन करके तैयार है। दूसरी तरफ ना हमारा तवा है वो भी बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। तो रोटी को हम हाथ में उठाएंगे और तवे के ऊपर रख देंगे और एकदम हाई फ्लेम पे ना हमें मक्के की रोटी को बनाना है। तो जब भी आप मक्के की रोटी या फिर बाजरे की रोटी बनाएं तो पहले तवा ज़रूर से गर्म कर ले, उसके बाद ही रोटी बनाएं। ठंडे तवे में अगर आप रोटी रख दोगे तो रोटी है वो तवे में चिपक जाएगी और अच्छी नहीं बनेगी। तो अलट पलट करते हुए हम रोटी को सेकते जाएंगे। दूसरी तरफ कुकर में भी एक सीटी लग गई है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं रोटी को भी देख रही हूँ। और सब्जी के लिए हम कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई के अंदर दो तीन चम्मच जितना तेल डाल देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो कि रोटी पक गई है तो हम निकाल लेंगे। तो मैंने एक साथ दो रोटी का आटा गूँथ लिया था, तो दूसरी रोटी भी बना के रख ली है साइड पे। तो दूसरी रोटी हम तवे पे रख देंगे।
तो रोटी को देखते रहेंगे, साथ में ही तड़का लगाएंगे। तो आधा चम्मच जितना मेथी दाना तेल के अंदर डाल देंगे। थोड़ा सा मेथी दाना चटक जाए उसके बाद हम डालेंगे आधी चम्मच ही राई, आधी चम्मच जीरा और यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च को चॉप करके डाल दी है, थोड़े से कड़ी पत्ता और धनिया लिया है थोड़ा सा, जिसको मैंने डंठल के साथ कट कर लिया है। साथ में हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। दूसरी तरफ रोटी को भी हम पलटते जाएंगे। अब हम मसाले डालेंगे, जिसमें हम डाल रहे हैं पहले आधा चम्मच ही हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया ज़ीरा पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और लास्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे। तो नमक अभी के लिए हम थोड़ा ही डालेंगे, बाद में हमें ज़रूरत लगेगी तो हम डालेंगे। और मसाले डाल के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और सारे मसालों को हम ऐसे तड़के के अंदर पका लेंगे। जब थोड़े मसाले डाल दें उसके बाद आप फ्लेम को वापस से शुरू करें और थोड़े से मसालों को पका लें। फिर उसके बाद हमने जो उबाल के चौली को तैयार किया है वो चौली सारी इसमें ऐड करेंगे। तो ध्यान रखें कि जब आप चौली को ऐड करें तो पानी है वो कम से कम आना चाहिए, ज़्यादा पानी नहीं आना चाहिए। फिर अच्छे से मसालों के साथ सब्जी को मिक्स करेंगे। और यहाँ पे ना हमारा दूसरी रोटी थी वो भी अच्छे से पक करके तैयार हो गई है। चलिए हम रख लेते हैं इसको भी साइड पे। और यहाँ पे ना सब्जी को हम तड़का लगाने के बाद दो तीन मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे, बिल्कुल भी ना इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, ऐसे हम पका करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि चौरी की हमारी एकदम सूखी वाली सब्जी बन करके तैयार है। आप चाहे तो ऐसे भी सब्जी को खा के एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन आज हम मक्के की रोटी के साथ इसको ना हम खट्टा बनाएंगे, तो इसके लिए हम इसमें छाछ डालेंगे। आप दही भी डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे घर की बनी हुई दो ग्लास जितनी छाछ डाल दी है। थोड़ा सा पानी डाल के एडजस्ट कर लिया है इसको। तो अब हमने छाछ डाली है तो छाछ के हिसाब से थोड़े थोड़े मसाले वापस से डाल देंगे, जैसे कि गरम मसाला, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा ही यहाँ पे हल्दी पाउडर और नमक। तो सारे मसाले डाल के अच्छे से मिक्स करें और दो तीन मिनट के लिए और सब्जी को पका लें। सब्जी को करीब मैंने पाँच मिनट तक अच्छे से मीडियम आंच पे उबाल लिया है और हमारी एकदम खट्टी वाली सब्जी बन करके तैयार है, जिसको हम मक्के की रोटी के साथ खाने वाले हैं। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे और हम खाने को सर्व करेंगे। तो लीजिए फिर आज का सिंपल सा खाना बन करके तैयार है। तो खाना खा के गाँव की याद ज़रूर से आ जाएगी। आप भी एक बार इस तरीके से ट्राई करना। रेसिपी अच्छी लगी हो तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करके चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ही आसान सी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.